Patel engineering के शेयरों में लगा upper circuit, water tunnel project के लिए एलओए मिलने के बाद चढ़े शेयर। Patel engineering को city and industrial development corporation CIDCO से एलओए मिला है। यह एलओए महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में साई गांव से विंधने गांव तक छह दशमलव सात शून्य किलोमीटर लंबी वाटर टनल और संबंधित कार्यों के कंस्ट्रक्शन के लिए दिया गया है। बता दें कि इस स्टॉक ने पिछले छह महीनों में चौवन फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है। Patel engineering के शेयरों में आज सोमवार को पाँच फीसदी का अपर सर्किट लगा है। यह स्टॉक इस समय एनएसई पर सत्ताईस दशमलव एक शून्य रुपये के भाव पर ट्रेड कर रहा है। दरअसल कंपनी को सिडको से लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस एलओए मिलने के बाद आज शेयरों में तेजी देखी गई है। Patel engineering को city and industrial development corporation CIDCO से एलओए मिला है। बता दें कि इस स्टॉक ने पिछले छह महीनों में चौवन फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है। सिडको से मिला लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस। यह एलओए महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में साई गांव से विंधने गांव तक छह दशमलव सात शून्य किलोमीटर लंबी वाटर टनल और संबंधित कार्यों के कंस्ट्रक्शन के लिए दिया गया है। पाँच सौ उन्नीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए का यह वाटर टनल प्रोजेक्ट बिना किसी ज्वाइंट वेंचर पार्टनरशिप के एग्जीक्यूट होने जा रहा है। कंपनी का बयान। Patel engineering के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर रूपेन पटेल ने कहा, हम इस प्रतिष्ठित प्रोजेक्ट से सम्मानित होने पर अच्छा महसूस कर रहे हैं और सभी अधिकारियों और हितधारकों के प्रति आभार व्यक्त करते हैं। Patel engineering limited infrastructure solution देने के लिए प्रतिबद्ध है जो लोगों के जीवन पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। यह प्रोजेक्ट बेहतर एग्जीक्यूशन क्षमताओं के साथ हमारे टेक्निकल और इंजीनियरिंग कौशल को दिखाता है। मई 2023 में कंपनी ने Authum investment and infrastructure limited के साथ एक शेयर खरीद समझौता किया था। यह समझौता सब्सिडरी कंपनी यानी Michigan engineers private limited MEPL में इक्यावन परसेंट में से इकतालीस दशमलव शून्य एक परसेंट इक्विटी हिस्सेदारी बेचने और ट्रांसफर करने के लिए किया गया था। कैसा रहा है शेयरों का प्रदर्शन? Patel engineering के शेयरों में पिछले एक महीने में लगभग सात फीसदी का रिटर्न दिया है। वहीं पिछले छह महीने में इसमें चौवन फीसदी की रैली देखी गई है। पिछले एक साल में निवेशकों को तेईस फीसदी का मुनाफा हुआ है। पिछले तीन सालों में इसने अपने निवेशकों को एक सौ पंद्रह फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है।